इस वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास अलग अलग साइज और अलग अलग वोल्टेज की काफ़ी सारी मोटर है। अब इस टाइप की जो मोटर होती है ना, ज़्यादातर लोग अपने घर पे छोटा मोटा फैन बनाने के लिए ज़्यादातर इस मोटर का यूज करते हैं। लेकिन लोगों की प्रॉब्लम क्या रहती है कि उनको ये समझ नहीं आता कि कौन सी मोटर के साथ में हमें कौन सी पंखुड़ी लगानी चाहिए ताकि उनको एक अच्छी हवा मिल सके और आपकी मोटर गर्म भी ना हो। क्योंकि अधिकतर आपने देखा होगा कि जब हम मोटर के साथ में कोई पंखुड़ी लगा देते हैं, एक तो मोटर हमारी धीरे धीरे घूमती है और दूसरा हमारी मोटर गर्म होने लगती है। उसका यही कारण होता है कि आपको सही तरीका नहीं पता होता कि कौन सी मोटर के साथ में हमें कौन सी पंखुड़ी लगानी चाहिए। तो आज की वीडियो के अंदर सब कुछ मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और साथ में मैं आपको ना पंखुड़ी का प्राइस भी बताऊंगा कि यहाँ की लोकल मार्केट में पंखुड़ी का क्या प्राइस है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड, हम इस मोटर से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस टाइप की ये मोटर है और ये जो मोटर होती है जो हमारे बच्चों के खिलौने होते हैं उसके अंदर ज़्यादातर यूज की जाती है और बच्चे इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं और मेरी दुकान पे सबसे ज़्यादा बिक्री इसी मोटर की है। ठीक है, वैसे तो सारी की डिमांड है लेकिन ज़्यादातर लोग इसे ही खरीदते हैं। पे इस मोटर को फ्रेंड हम थ्री वोल्ट से लेके फाइव वोल्टेज की सप्लाई पे बड़े आराम से चला सकते हैं। यानी अगर आपके पास कोई मोबाइल की बैटरी है या फिर लिथियम आयन बैटरी है, उससे आप बड़े आराम से इस मोटर को चला सकते हो। अब बात करते हैं कि इस मोटर के साथ में हमें पंखड़ी कौन सी यूज करनी चाहिए ताकि हमारी मोटर गर्म भी ना हो और हमें ठीक ठाक हवा मिल जाए। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ये देखिए मेरे पास काफ़ी सारे पंखड़ी है, क्योंकि मैं सारा माल इकट्ठा लेके आता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे मेरे पास पंखड़ी है। तो इस मोटर के साथ में देखिए फ्रेंड, मार्केट में जो ये वाली पंखड़ी मिलती है ना, वो आपको यूज करनी चाहिए हमेशा। और ये देखिए इस तरीके से हम इसको लगा देंगे तो कुछ इस तरीके से ये मोटर हमारी दिखाई देती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप इस टाइप की मोटर खरीद रहे हो तो इसके साथ में हमेशा आपको ये वाली पंखड़ी यूज करनी है। बाकी मार्केट में और भी बड़ी बड़े साइज की पंखड़ी आती है, उसे आप लगाओगे लग तो जाएगी, लेकिन उससे क्या होगा कि जब आप मोटर को चलाओगे तो मोटर पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ेगा, जिसकी वजह से जो आपकी मोटर है वो ओवर हीट होके ख़राब भी हो सकती है। और यही कारण ज़्यादातर होता है मोटर का गर्म होने का। तो आपको मोटर के हिसाब से ही पंखड़ी लगानी है, इसकी कैपेसिटी के हिसाब से ये पंखड़ी इसके लिए बेस्ट है। और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मैं आपको पंखड़ी का प्राइस भी बताऊंगा। तो ये पंखड़ी मैं होलसेल प्राइस के साथ में लाया हूँ। तो ये पंखड़ी मुझे यहाँ की लोकल मार्केट में दो रुपये पर पीस के हिसाब से मिली है। आपकी लोकल मार्केट में इस पंखड़ी का क्या प्राइस है आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये हमारी दूसरी मोटर है और इसे भी बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। उसकी स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा होती है। ये जो मोटर है ना, इससे ज़्यादा स्पीड हमारी इस मोटर की होती है। तो इस मोटर को भी हम किसी भी मोबाइल बैटरी से बड़े आराम से चला सकते हैं, या फिर आपके पास लिथियम आयन बैटरी हो उससे भी आप इजीली चला सकते हो। अब बात कर लेते हैं कि इसके साथ में कौन सी पंखुड़ी हमारे लिए बेस्ट रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इसके लिए ये वाली जो पंखड़ी आती है, देखिए पूरा पैकेट है, मैं पूरा ही पैकेट ही लेके आता हूँ, इकट्ठा माल लेके आता हूँ। तो इसके साथ में देखिए आपको ये वाली जो पंखड़ी आती है, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये वाली जो पंखड़ी है इसको हमेशा यूज करना चाहिए इस मोटर के साथ में। और इसको देखिए हम इस तरीके से लगाएंगे और बिल्कुल फिटिंग के साथ में ये पंखड़ी आती है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये मोटर हमारी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे ये वाली जो मोटर है छोटी वाली गोल वाली, इसके साथ में आपको ये पंखड़ी लगानी है, इसके साथ में आपको ये लगानी है। अगर आप इस हिसाब से पंखड़ी लगा के चलाओगे तो आपको हवा भी अच्छी मिलेगी और आपकी मोटर जल्दी से ख़राब भी नहीं होगी। तो ये होगी बात इसकी। और इस पंखड़ी का मैं एक बार आपको प्राइस बता दूं तो ये मैंने 100 पीस का पूरा पैकेट लिया है। तो ये पंखड़ी मुझे यहाँ की लोकल मार्केट में पड़ी है तीन रुपये पर पीस के हिसाब से। आपकी लोकल मार्केट में इस पंखड़ी का क्या प्राइस है आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। तो इसको भी हम एक बार साइड में कर देते हैं। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमारे पास ये वाली मोटर आती है और ये मोटर थोड़ी सी हैवी होती है, इसका साइज बड़ा है। ये देखिए जो सबसे पहले हमने मोटर दिखाई थी उससे साइज इसका बड़ा है। ये छोटे साइज की है और ये बड़े साइज की है और इसकी स्पीड भी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड इस मोटर को भी हम किसी भी मोबाइल बैटरी या लिथियम आयन बैटरी से इजीली चला सकते हैं। अब इसके साथ में हम बात कर लेते हैं पंखड़ी कौन सी यूज करनी है। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड मार्केट में इस टाइप की पंखड़ी काफ़ी आती है अलग अलग डिजाइन के अंदर। ये देखिए यहाँ पे मैं एक पंखड़ी आपको दिखा दूं तो इस टाइप की मोटर के साथ में आप इस टाइप की जो पंखड़ी आती है इसको इजीली चला सकते हो और काफ़ी बड़ी पंखड़ी है ये, इसके साथ में आप आराम से यूज कर सकते हो और बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे ये काम भी करेगी। इस तरीके से आपको लगाना है। अभी थोड़ा सा प्लास्टिक इसका हार्ड है तो इस तरीके से आपको अच्छे से प्रेस कर देना है। ये देखिए हमारी पंखड़ी लग चुकी है। तो ये वाली जो मोटर है इसके साथ में आप ये पंखड़ी लगा सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको इसका प्राइस बता दूं पंखड़ी का, तो छः रुपये पर पीस के हिसाब से। जो एक नॉर्मल प्लास्टिक का आता है वो थोड़ा सा सस्ता था, वो शायद साढ़े चार रुपये के आसपास मिल रही थी, लेकिन ये छः रुपये में मिली है क्योंकि इसके प्लास्टिक की क्वालिटी बेस्ट है। तो यहाँ पे इसको हम रखेंगे साइड में। अब बात बात करते हैं इस वाली मोटर की। तो ये जो मोटर है फ्रेंड ये गोल साइज की बड़ी वाली मोटर है और इस मोटर के साथ में देखिए फ्रेंड आपको ये वाली पंखड़ी यूज करनी है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, ये कुछ इस टाइप की पंखड़ी आती है, ये आप पंखड़ी इसके साथ में यूज कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम इसको लगाएंगे, बिल्कुल अच्छे तरीके से फिटिंग आ जाएगी। यहाँ पे देखिए ये इस मोटर के साथ में अगर पंखड़ी आप इस टाइप की लगा के चलोगे ना तो आपको हवा भी अच्छी मिलेगी और आपकी मोटर गर्म भी नहीं होगी क्योंकि उसके ऊपर लोड नहीं पड़ेगा। उसी हिसाब से यहाँ पे हमने पंखड़ी चूज करी है। तो ये वाली जो पंखड़ी है फ्रेंड इसके भी मेरे पास काफ़ी सारे पीस हैं, सारे के सारे मैं होलसेल में लेके आता हूँ, मैंने आपको पहले भी बता दिया है। तो ये पंखड़ी मुझे यहाँ की लोकल मार्केट में चार रुपये पर पीस के हिसाब से मिली है। आपकी लोकल मार्केट में इस पंखड़ी का क्या प्राइस है आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। तो इसके बाद देखिए फ्रेंड हमारे पास ये एक मोटर है और इस मोटर का साइज़ देखिए, ये जितनी भी मैंने गोल वाली आपको मोटर दिखाई है, जैसे कि ये होगी छोटी वाली, ये इससे बड़ी है और ये उससे भी बड़ी है। तो ये जो मोटर है फ्रेंड ये भी हमारी थ्री वोल्ट से लेके फाइव वोल्टेज पे काम करती है और इसको भी आप किसी मोबाइल बैटरी या लिथियम आयन बैटरी से चला सकते हो।
और इस मोटर के साथ में देखिए फ्रेंड, मार्केट में एक इस टाइप की पंखड़ी आती है, तो इसको आप लगा सकते हो इसके साथ में, बड़े आराम से लग जाएगी, क्योंकि इस मोटर की जो स्पीड होती है ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे आप इसे इजीली यूज कर सकते हो। लेकिन क्या है फ्रेंड कि इस मोटर के साथ में जब हमने इस पंखड़ी को चला के देखा ना, तो पंखड़ी तो फुल रफ्तार में चल रही है, लेकिन क्या है कि ये हवा नहीं बनाती इतनी अच्छी, तो इसलिए आपको कभी भी इस टाइप की पंखड़ी का यूज नहीं करना। इसकी जगह पे आप यही वाली जो पंखड़ी मैंने आपको दिखाई थी, यही वाली पंखड़ी इसके साथ में यूज करो, आपको हवा भी बढ़िया मिलेगी। तो यहाँ पे ये मैंने आपको बता दिया है। और ये पंखड़ी जो है ये यहाँ की लोकल मार्केट में फ्रेंड मिलती है आठ रुपये पर पीस के हिसाब से। आपके लोकल मार्केट में क्या प्राइस है इस पंखड़ी का, आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। तो चलिए इसको अब हम साइड में करते हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमारे पास एक ये वाली मोटर आती है और ये जो मोटर है फ्रेंड, ये हमारी एक 12 वोल्टेज की हाई स्पीड मोटर है। तो इसे आपको 12 वोल्टेज की सप्लाई पे चलाना है और इसकी स्पीड बहुत ही तगड़ी होती है। यानी आप इस मोटर से ना एक ड्रिल भी बना सकते हो, जो ड्रिल मशीन आती है वो भी आप इससे बना सकते हो, बहुत ही हाई आरपीएम होते हैं। और इस मोटर के साथ में देखिए फ्रेंड, इस टाइप की जो पंखड़ी आती है ना, इसे आप लगा सकते हो। यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको इसके अंदर इसे फंसाना है, थोड़ा सा हमें जोर लगाना पड़ेगा क्योंकि पंखड़ी अभी नई है, तो इसको हम जब जोर लगाएंगे तो इसके अंदर बड़े आराम से ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगी। तो यहाँ पे इस मोटर के साथ में आप ये वाली पंखड़ी यूज कर सकते हो, इसकी हवा भी बहुत ही बढ़िया होती है। और ये पंखड़ी फ्रेंड यहाँ की होलसेल प्राइस में मुझे मिली है दस रुपये पर पीस के हिसाब से। आपकी लोकल मार्केट में इस पंखड़ी का क्या प्राइस है आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड, एक और मोटर है हमारे पास और ये मोटर भी हमारी 12 वोल्टेज की सप्लाई पे काम करती है। तो इस मोटर के साथ में आप यही पंखड़ी यूज कर सकते हो। ये जो मैंने पंखड़ी आपको दिखाई है, इसी पंखड़ी को आप इस मोटर के साथ में यूज कर सकते हो। और इस मोटर की स्पीड भी बहुत तेज़ होती है, जैसे कि मैंने आपको इसकी बताई है, सेम वैसी स्पीड आपको इस मोटर की भी मिलेगी। तो इन दोनों मोटर के साथ में आप इस पंखड़ी को यूज कर सकते हो, आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी और फुल स्पीड में आपकी मोटर काम भी करेगी। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी है। उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये है हमारे पास 555 मोटर, डीसी 555 मोटर है और इसे काफ़ी सारे लोग यूज भी करते होंगे। आपने कभी की है कि नहीं की, मुझे comment करके बताना। तो ये जो मोटर होती है ये हमारी 12 वोल्टेज पे काम करती है और इस मोटर के साथ में देखिए फ्रेंड, हमें ये वाली पंखड़ी यूज करनी होती है। ये मार्केट में मिल जाती है इस टाइप की पंखड़ी, दो पर वाली भी मिल जाएगी आपको और इस टाइप की तीन पर वाली भी मिल जाएगी। ये देखिए तीन पर वाली हमारे पास ये पंखड़ी है। तो इस टाइप की 555 मोटर के साथ में आपको दो पर या फिर ये तीन पर की मोटर को यूज करना है हमेशा, ठीक है। और ये पंखड़ी मैं आपको प्राइस बता दूं, यहाँ के लोकल मार्केट में इस पंखड़ी का जो प्राइस है वो है अट्ठारह रुपये पर पीस के हिसाब से और ये वाली जो पंखड़ी मिल रही है वो मिल रही है बाईस रुपये पर पीस के हिसाब से। आपकी लोकल मार्केट में इन पंखड़ियों का क्या प्राइस है आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमारे पास ये बड़ी वाली मोटर है और इस मोटर को भी काफ़ी सारे लोग यूज करते ही होंगे, बहुत ही पॉपुलर मोटर है।
और ये जो मोटर है फ्रेंड, इसको आप 12 वोल्ट से भी चला सकते हो और 24 वोल्ट से भी चला सकते हो। तो यहाँ पे ये फंक्शन इसके अंदर मिल जाता है और काफ़ी हैवी मोटर होती है। तो इस मोटर के साथ में देखिए फ्रेंड, मार्केट में एक इस टाइप की पंखड़ी आती है। इसके अंदर हमारे टोटल पाँच पर हैं, जैसे कि फराटा वगैरह की पंखड़ी होती है ना, सेम उसी तरीके की ये पंखड़ी आती है। तो आपको इस मोटर के साथ में ये वाली पंखड़ी यूज करनी है, तभी आपको अच्छी हवा मिल पाएगी और बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसे यूज कर पाओगे। तो ये जो पंखड़ी है फ्रेंड, यहाँ के लोकल मार्केट में मिलती है पच्चीस रुपये पर पीस के हिसाब से। आपकी लोकल मार्केट में इस पंखड़ी का क्या प्राइस है, आप मुझे comment करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पे फ्रेंड एक एक करके मैंने आपको सभी मोटर के साथ में कौन सी पंखुड़ी यूज करनी है, पंखुड़ी का क्या प्राइस है, सब कुछ मैंने आपको फुल डिटेल से बता दिया है। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।